हलो और विल्कम फ्रेंट्स आज की ये वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है क्यों इंट्रेस्टिंग है आईए दिखाता हूँ आज हमें एक सॉफ्वेर बनाना सीथ मैं आप सॉफ्वेर कैसा होगा, किस तरीके का होगा उन सब के बारे में जानेगे सॉफ्वेर एक कस्टमाइज सॉफ्वेर होगा और यकीन कीजिए कि इस सॉफ्वेर को देखने के बाद आपको ये पता चलेगा कि कैसे आप सॉफ्वेर अपने लिए डिजाइन कर सकते हैं, बना सकते अक्सेस मैं उपन करता हूँ, तो ये है डेटाबिस का नाम आ रहा है, और ये है डेटाबिस, यानि Microsoft Access के फाइल की extension, यहाँ पर क्लिक करते ही, आपको ये सिनेरियो नजर आएगा यहाँ पर आप डेटा डेरेक्ली एंटर नहीं कर पाएंगे, तो कर रहा रहे, जैसे design view पे जाते है, तो यहाँ table का नाम आएगा, इस table को हम नाम दे देते हैं, student table, यहनि student t कर देते हैं, और यहाँ से ok कर देते हैं, तो यह कुछ इस तरीके से आ जाएगा, अब हम यहाँ पर क्या करते हैं यहाँ पर roll number दे देते हैं, तो roll लिखा underscore number लिख देंगे no, तो यह हो गया roll number, और roll number को auto number रखने के बजाए हम यहाँ रख लेंगे number, ठीक है, और यहाँ field one आ रहा है, तो field one को हटाएंगे और यहाँ पर लिख देंगे name underscore of underscore student, यहाँ पर student का नाम आएगा, और अब यहाँ पर हम अलग-अलग subject के नाम देंगे, ठीक है, इस तरीके का software मैंने पहले भी बताना, बनाना सिखाया है, लेकिन इस video में full एक हम software create कर लेंगे, ठीक है, तो यह हो गया, और फिर यहाँ पर math, यहाँ पर math का नाम आजाएगा, फिर यहाँ पर आएगा science, s-c-i-e-n-c-e science हो गया, फिर यहाँ पर क्या कर देते हैं, यहाँ पर s-c-i कर देते हैं, तो यह हो गया s-c-i-e-s-c-e-s-t इस तरीके से, और फिर यहाँ पर at last, यहाँ पर total marks आएगा, तो यह हो गया total underscore marks, ठीक है, और total marks देकर के, यहाँ पर average भी calculate चाहे तो कर सकते हैं तो यह भी हम करके देखेंगे तो average भी आ जाएगा बहुत ही आसान है कैसे आएगा सारी चीजे कैसे होंगी आएए देखेंगे यहाँ पर सबसे तले इसे बनाना है number तो यहाँ इसे number बना लीजेगा इसको भी number बना लिजेगा ठीक है फिर यहां पर science को भी number बना लिजेगा यहां पर भी number इसे बना लिजेगा सब को number बना लेने को पाद इसे बनाना है calculated ठीक है तो चुकि मैं use कर रहा हूं Microsoft Texas का 2021 तो यहां पर calculated मिल रहा है आगर आप 2007 यूज़ करेंगे तो query अलग से बनानी पड़ेगी यह बात ध्यान लखिएगा ठीक है तो यहां पर calculated data type ले लिजिए और लेते ही आपको expression builder नजर आएगा तो करना क्या है अब expression builder का इस्तमाल करना है expression builder का इस्तमाल कैसे होगा सवाल यही है जब आप बड़ा सीधा सा यहां पर square bucket बनाईए इस square bucket के अंदर सबसे पहले लिख द लिजेगा इस तरीके से bracket को close करिएगा plus का निशान लगाईएगा फिर square bucket बना लिजेगा फिर यहां पर दीजेगा mth math ठीक है जैसे मैंने दिया वैसे ही आपको भी दे देना है फिर plus का निशान लगा लिजेगा ठीक है अब यहां पर देना है science तो science कैसे देंगे तो square bucket बन लिजे तो यह calculate कर देगा यहां पर भी short text है तो इसे भी बनाएंगे क्या calculated ठीक है calculated बना लेंगे और बनाने के बाद चुकि हमारा average किस में आएगा हमारा average total में ही छिपा होगा तो total यहां पर लिखेंगे square bucket के अंदर और इसको divide कर देंगे जरा देखिए कितने subject है हमारे पा जो हमने बनाए है वो बनकर के त्यार हो गया है लेकिन यहां पर देखिए data type यहां पर mismatch बता रहा है तो इक काम करते है इसको हम यहां से cut करेंगे और cut करके अच्छा देखिए यहां पर गलती क्या होई थी यहां पर हमने total marks रखा है उपर देखिए जरा आपसे भी ऐसी ग करके okay कर दीजे तो यह आ गया है और यह देखिए यह जो पहले हमने लिखने के लिए प्रयास किया था वो चीज़ यहां लिखी हुई आई है ठीक है तो इसको हटा देंगे अब यहां पर student का नाम लिखेंगे जैसे मन यह पहरे student का नाम में राहुल ठीक है और यहां पर out of यहां पर अगला नाम गोरो लिख दिया हमने और यहां पर 55, 44 जो भी marks है इनके वो यहां पर डालते जाएंगे और हमारा answer आता चला जाएगा तो यह भी आ गया फिर यहां पर third आएगा तो यह थर्ड कर दीजेगा और यहां पर जैसे ही आईएगा तो यहां पर अगला ना आ जाएगा तो जो भी नाम हो वहां पर देते हुए यहां पर marks भी एंटर करवाते चलिएगा ठीक है और यहां पर at last जो marks आया है वो भी आ जाएगा और यह आने के बाद क्या करना है यहां पर आप देख सकते हैं कि average भी calculate हो रहा है सब कुछ calculate होता हुआ नजर आ रहा है ए यहां पर यह देख सकते हैं इस तरीके से कुछ marks in के आये हुए है तो यहां पर यह भी आ चुका है ठीक है अब हम क्या करते हैं इस table को close कर देते हैं यहां से save करके table हो गई fully close अब क्या करना है यहां से create पे जाना है और create पे क्या करना है यहां से जाना है हमे form wizard पे और design view पे लेकर के यहां पे show table पे जाएंगे double click करेंगे यहां पे सबसे पहले role number लेके आ जाएंगे तो यह हो गया हमारा role number और role number के बाद यहां पर आएगा name of student ठीक है तो line से लेके आ रहा हूँ इसमें थोड़ा सा setting करना ज़रूरी है ठीक है तो setting इसको थोड़ा सा इधर math यहां पे आएगा योग्या math फिर math के बाद science आएगा योग्या science और science के बाद sst आएगा योग्या sst और sst के बाद total marks आएगा तो यह total marks हो गया फिर average भी तो आजाएगा तो यहां पे average भी लेके आ चुके है हम देख सकते हैं यहां पे सब कुछ आ चुका है ठीक है अब क में थोड़ी और setting कर देंगे, अब तो सब होई गया, नहीं, अभी सब नहीं हुआ है, इतने को select करेंगे, और select करके यहां से, यह देखिए, यह form design है, और यहां पर form design पर जा करके, और यहां पर arrange दिया गया है, तो arrange पर जाएंगे, और यह align दिया गया है तो इसको हम left side में align करेंगे तो सब left side में चला गया देख सकते हैं और अब इनको select करेंगे और इनको select करके इनको right side में align करना है तो यह कर दिया right side में align तो एक left हो गया दूसरा right हो गया अब यह properly एकदम fit हो गया ठीक है अब क्या करना है अब फिर हम क्या करेंगे यहां पर जाएंगे form design पर और form design पर जाने के बाद यह रिखे यह क्या है यह हमारा बटन है और यह हमारा क्या है यह हमारा text box है तो यहां पर क्या लेंगे यहां पर हम लेंगे यह लेबल तो यह लेबल ले लिजे और यहां क Institute of Technology यह बाइदवे यह एक fully registered institute है तो यहाँ पर जो है इसका registration number भी आएगा आप चाहिए तो लिख सकते हो फिलाल मैंने लिखा नहीं है यहाँ पर तो यहाँ पर जाकर के अब क्या करना है यहाँ पर जाकर के इसको alignment उगरा करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं ठीक है बनाएंगे और बोल्ड बनाकर क्या करेंगे यहाँ पर इसको एक red color में convert करते हैं और यहाँ से इसे align कर देते हैं center में तो यह center में चला गया तो यह इस तरीके से आ रहा है देख लीजिए अब क्या करना है अब आप इतने हिस्से को यह जो हिस्सा देख रहा है इतने हिस्से को select कीजिए ठीक है आप select कर सकते हैं और select करके अच्छे एक काम और कर सकते हैं आप इसको side में ला सकते है इधर की तरफ ठीक है एक दम ये इसके ठीक नीचे यह रीचे यहाँ पर और इसको भी लेके आ सकते हैं और select करके क्या करना है select जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर जाएंगे और इस इसमें आप background color कोई साभी fill कर सकते है ठीक है जैसे माली जी ये color fill कर दे ठीक है या कोई और अब जैसे माली ये text का color हम black कर सकते है ठीक है तो यहाँ पर देखिए ब्लैक कलर कर दिया तो यह इस तरीके से आप दिखेगा ठीक है एक काम और करना है form design पर जाना है और form design पर जाकर इसको पकड़ेंगे और यहाँ पर इस पर यह लगा दिए तो इसे हमने इस तरीके से surround कर दिया देख सकते है और surround करने के बाद जब इसको इसे click करेंगे view पर तो यह इस तरीके से नजर आएगा दिकिए एक जम बहतरीन तरीके से यह देख रहा है ठीक है लेकिन इसमें और भी settings बाकी हो, क्या क्या setting बाकी है यह रिखते हैं, यहां से इसको थोड़ा इसे drag करेंगे, और यहां पर बटन्स बनाएंगे तो पहला बटन कौन सा होगा, यहां पर बटन वाले के click करेंगे, और यह पहला बटन बला लेते हैं, यहां पर तो यह एक बटन हो गया, अब इस बटन से हम next record पर जाएंगे, तो यहां पर यह next record है, यहां पर next करेंगे और यहां text करेंगे, और यहां से next करके, और यहां से इसको finish करेंगे ठीक है, तो यह हो गया पहला ठीक है, और यहां पर फिर दुबारा जाएंगे और यह जो बटन है इसके क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर एक और बटन बनाएंगे तो यहाँ पर जाकर के इस तरीके से इसे ड्रैग करवाएंगे और ड्रैग करवाने के बाद यहाँ पर रिकॉर्ड ऑपरेशन है तो आप यहाँ पर चाहे तो एक और बटन बना से प्रीबियस रिकॉर्ड का बटन बन जाएगा नेक्स्ट करेंगे और यहाँ से तिनिश करेंगे तो यह प्रीबियस रिकॉर्ड का बटन तयार ठीक है तो ये इस तरीके से हो जाएगा और यहाँ पर जो है ये next record हो गया और ये क्या हो गया ये हो गया previous record तो दोनों हो गया अब क्या करना है इसको थोड़ से drag करेंगे नीचे की तरफ ये देखिए ये ये इस तरीके से ठीक है तो ये करने के बाद अब क्या करना है अब ए यानि add new record का एक button बनाएंगे तो यह कर दिया हमने और यहां से next कर दिया और next करके इसे finish करेंगे और इस तरीके से करेंगे और इसकी size को भी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे तो यह इस तरीके से आजाएगा ठीक है थोड़ा सा यहां से decrease भी करेंगे यहां देखिए यह तो यह आ पर आपको दिख रहा है कि यह किस तरीके से मार्क्स इनको मिले हुए ठीक है अगर एड रिकॉर्ड पर जाते है तो नया रिकॉर्ड एड कर सकते है रोल लंबर अब जैसे माली यह रोल लंबर फाइब कर देते हैं यहाँ पर इशा एक और स्टुडेंट का नाम ठीक है तो य हिंदी format मैंने किया हुआ है यहां से इंगलिस इंडिया में convert करेंगे और यहां लिख देंगे ईशा ठीक है अब यहां पर आएंगे 66 77 55 44 यह दे दिया हमने और यहां पर 77 तो यहां पर यह भी add हो गया अब यह add हो गया तो क्या होगा यह add हो गया तो जैसे इसको close करेंगे इसको save करना होगा तो institute f के नाम से save करता हूँ institute f ठीक है तो यह हो गया institute f और यहाँ पर ok कर दिया तो ok करने के बाद यहाँ पर जब देखेंगे नो तो यह आया हुआ है लेकिन इसमें setting और भी बाकी अभी क्या करना है यहाँ पर जाके और यहाँ property sheet पर जाके और यहाँ form के अंदर जाके और यह लिखे यह जो है pop up ना इसको yes करना है आपको क्या करना है yes करना है pop up को और yes करने के बाद इस पर click करके इसका भी color हमें बदलना है तो home tap पर जाके और यहाँ से जाके और देखें यह इस तरीके से करेंगे तो ये कुछ ऐसे नजर आएगा और click करने के बाद ये लिखे, ये software बनता हुआ आपका नजर आएगा इस तरीके से, देख सकते हैं न, एकदम software like look आपको दिख रहा होगा, आप इसके click करने के इसको save लिख कर लेते हैं, save करने के बाद क्या करना है, हमें report design करना है, लेकिन report भी design करने से पहले हमें एक query लिखनी होगी, कौन से query है वो दिखाता हूँ, create पे जाएंगे, create पे जाने के बाद query wizard से जाएंगे, तो wizard से जाने के बाद ये पहला वाला simple query wizard, और यहाँ पर ये सारी चीजे लेकर के next, फिर next और फिर यहाँ पर ये query ही रहेगी, modify design पर जाके finish करेंगे, और यहाँ पर जाएंगे, तो यहाँ पर अब form के अंदर हम देखेंगे, तो form forms ये आ रहा है, यहाँ पर आएंगे, और हमारे form का नाम है institute f, तो जो form का नाम है वही ले लेंगे, और किसके बेसे हम search करेंगे, त पर search करेंगे, तो यहाँ पर R जैसे ही type करेंगे, तो रोल नमबर आ जाएगा, और यह रोल नमबर लगा करके, और फिर इसको save करना है, run नहीं कराना, save करना और इसको close कर देना है, close करने के बाद इससे फाइदा क्या होगा, देखिए इससे फाइदा तो होगा ही होगा, अ आपको यह preview आपको नजर आ रहा होगा, यहाँ पर इसको close कर देना है, और close करके एक report डिजाइन करने है, तो create पर जाके report पर जाके, और यहाँ से यह query बनी है, उसके base पर जाएंगे, और यहाँ पर इन सब को लेकर के next, next करके, फिर यहाँ पर आप role number को इस तरीके से ला सक और यहाँ पर यह name of student आएगा, यह बता सकते हैं, फिर यह computer का आएगा, फिर English आना चाहिए, यह बता दिए, फिर next करिए, फिर next करिए, और modify design पर जाके, यह चुके report है, तो यहाँ आर कर देता हूँ, enter करता हूँ, तो यह कुछ इस तरीके से unarranged way में नजर आएगा, ठीक ह अब क्या करना है, इसको थोड़ा नीचे लेके आएगे, ठीक है, अब देखें, यह जो name of student है, और यह जो role number है, तो अभी कैसे क्या क्या करना है, सब बताता हूँ, देखें, यह जो role number है यह यहाँ पर आएगा, ठीक है, दोनों एक साथ आएगे, ऐसे, फिर यह name of student आएग और इसको भी थोड़ा छोटा कर दीजे यहाँ से, यह छोटा करिए, तो यहाँ कम्प्यूटर वाला लेके आएगे, योग्या कम्प्यूटर, और इसको भी यहाँ से थोड़ा इस तरीके से बढ़ा कर लीजेगा, ताकि यह clear आपको नजर आए, ठीक है, और बाकी यहाँ पर जो कम्प्यूटर है, इसको भी लेके आएगे यहाँ पर, और यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इंसिट्यूट का लेबल लगा सकते हैं, तो आप लेबल लगा लिजेए, कोई रिकत नहीं है, यह तो टेक्स्ट बॉक्स है, और यह हमरा लेबल है, तो यहाँ पर जाकर के ले अब यहां से दिखिए, यह हमने दे दिया और यह देने के बार मिलेगा, तो इसी के अंदर हमें रैक्टैंगल पर यह है, इसको लेना है, और यहां से इसको ऐसे चलाना है, यह ध्यान करना है, कि ये ढख लेगा इसको यानि इसको cover कर लेगा तो फिर cover up जैसे ही होगा तो यहाँ पर right click करना है आपको और right click करके position पे जाना यह जो position दिख रहा है यहाँ पे जाना है और इसको send back कर देना है तो फिर यह नजर आना शुरू हो जाएगा और आपका properly यह नजर भी आएगा अब देखें यह माशादा institute of technology जो दिख रहा है यह इसमें color fill नहीं है आप चाहिए तो इसमें color fill कर सकते हैं यह उपर वाले हिस्से में आप color fill कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको rectangle फिर हटाना पड़ेगा और फिर आप यहाँ पर color fill कर पाएंगे तो यहाँ से जाके आप color fill कर लीजे यहाँ से जो भी color आप fill करना चाहता है यही color fill करना इसके यही color fill कर लीजे और इसको थोड़ा bold बनाएंगे बोल्ड यानि कि इस तरीके से ठीक है ताकि यह साब साब दिखाई पड़े और यहाँ पर click करके इसको center में लाएंगे और अब वापिस से वही काम की हमें वो बनाना है rectangle तो यहाँ से जाके rectangle ले लेंगे तो यह हमारा rectangle है यहाँ से जाएंगे और इस तरीके से यह हम यहाँ पर ले लेंगे ठीक है यह हो गया इस तरीके से अब इस पर right click करिएगा right click करके position के जाएगा send back कर दीजेगा तो यह ऐसे आजाएगा देख सकते हैं न तो यह बहुत ही आसान है और यहाँ पर अगर click करते हैं तो अब यहाँ पर parameter value माँगेगा कहेगा कि roll number enter कीजेगा तो अगर आपको roll number 3 का देखना है तो यहाँ पर roll number 3 एंटर कर दीजेगा 4 का देखना है 4 एंटर कर दीजेगा 5 का देखना है 5 एंटर कर दीजेगा जो भी roll number का देखना हूँ वो roll number एंटर कीजेगा उसी का result आपको नज़र आएगा लेकिन यह देखिए यह थोड़ सा unarranged way में है देखे न यहाँ पर two आ रहा है यहाँ पर roll number आ रहा है name of student गोरो आ रहा है उल्टा सिधा रहा है तो इसको भी सही करना पड़ेगा कैसे जाएंगे यहाँ से design view पर इसे लेंगे और यह देखिए यह जो roll number है न अब पहले तो यह जो rectangle है इसको आपको हटाना होगा तो यहाँ से हटा दीजे और यह जो roll number है यह इधर आएगा ठीक है और यह जो roll number है यह इधर जाएगा ठीक है और यहाँ पर इसको एक गम arrange way में बनाने के लिए हमको एक काम करना होगा इस सब को select करेंगे और select करके क्या करेंगे select करके easily ठीक है यहाँ पर आये click किया फिर यहाँ पर आये click किया यहां से इस तरीके से जाएंगे यह हो गया ठीक है यहाँ पर आये select कीजिए यानि सब को right side में align कर लिजगा इधर वाले को right side में और वाले को left side में किया है अब वही report आपको ऐसे दिखाई पड़ेगी देखिए सब कुछ settle होने के बाद ये report आपको ऐसे दिखाई पड़ेगी तो इस सिर्फ rule number 3 student का नाम है ही ना उनका पूरा marks है देख सकते हैं अगर माल लीजिए कि यहाँ पर आपने क्लिक किया यानि इस report को close किया यहाँ से save करके और फिर दुबारा इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर पूछेगा कि आप किसका report generate कराना चाहते हैं 4 का report generate कराएंगे तो 4 का नाम यूराज है और उनकी पूरी डिटेल यहाँ पर आपको मिलेगी ठीक है इस तरीके से आपको करना है उमीद करता हूँ कि पूरी वीडियो थोड़ी सी लंबी है लेकिन अच्छी जरूर लगी होगी और इससे काम आपका जरूर बनेगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर जरूर कीजेगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा थैंकी फॉर वाचिंग देस वीडियो